नमस्कार, स्वागत है आप सबका हमारे खास कार्यक्रम Desh Deshantar में। मैं हूं कवीन सचान। केंद्र सरकार भारतीय प्रशासनिक सेवा की तर्ज पर अखिल भारतीय न्यायिक सेवा स्थापित करने के लिए प्रयास कर रही है। सरकार का मानना है कि इससे युवा न्यायाधीशों को उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालयों में प्रोन्नति का मौका भी मिल सकेगा। भारतीय न्यायिक सेवा की सिफारिश भारतीय विधि आयोग ने एक सौ सोलहवीं रिपोर्ट में भी की थी। इस बारे में पूर्व में कई बार अखिल भारतीय न्यायिक सेवा यानी AIJS की स्थापना की सिफारिशें की गईं, लेकिन इस दिशा में कोई प्रगति नहीं हो सकी। कानून मंत्री रविशंकर प्रसाद ने कहा है कि अधीनस्थ अदालतों में युवा प्रतिभा को मौका देने के लिए राष्ट्रीय स्तर की परीक्षा होनी चाहिए। सरकार ने पिछले साल भी अखिल भारतीय न्यायिक सेवा कराने का प्रस्ताव रखा, लेकिन नौ हाई कोर्ट ने इस प्रस्ताव का विरोध किया। आठ अन्य ने प्रस्तावित ढांचे में बदलाव की मांग की, जबकि केवल दो ने इस पर विचार का समर्थन किया था। भारत में अधीनस्थ अदालतों में करीब पांच हजार पद खाली पड़े हैं। साल उन्नीस सौ इकसठ, उन्नीस सौ तिरसठ, उन्नीस सौ पैंसठ के मुख्य न्यायाधीशों के सम्मेलन में अखिल भारतीय न्यायिक सेवा के गठन का पक्ष भी लिया गया था, लेकिन ये आज तक हकीकत में तब्दील नहीं हो पाया। समझेंगे अपने खास मेहमानों के जरिए कि इसका फायदा क्या हो सकता है, इसके रास्ते में क्या बड़ी रुकावटें हैं और अब तक ये अमल में क्यों नहीं आ सका है। हमारे साथ तीन खास मेहमान हैं। पी के मल्होत्रा साहब हैं, पूर्व सदस्य विधि मंत्रालय भारत सरकार, स्वागत सर आपका। सत्यप्रकाश हैं, लीगल एडिटर द ट्रिब्यून से, स्वागत सत्य आपका। डॉक्टर जस्टिस सतीश चंद्र जी हैं, पूर्व न्यायाधीश इलाहाबाद उच्च न्यायालय, बहुत बहुत स्वागत सर आपका। शुरुआत में करना चाहूंगा मल्होत्रा सर आपसे, ये जो AIJS जिसकी बात सरकार एक बार फिर कर रही है, हालांकि पिछले साल उससे पहले भी इस तरह के प्रस्ताव सामने आए थे, ये कॉन्सेप्ट है क्या, ये, ये इसमें क्या कुछ दायरा है और राज्यों के लिहाज से इसमें उनके लिए क्या है?
देखिए, जो ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विस का प्रोविज़न है उसका प्रावधान संविधान के अंदर फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट जो कॉन्स्टिट्यूशन का हुआ 1977 से जो लागू हुआ उसमें किया गया और उसको कहा गया ये उसी तर्ज पर होगा जिस तर्ज पर आईएएस और आईपीएस का रिक्रूटमेंट होता है। लेकिन इसके लिए एक ये भी प्रावधान रखा गया कि ये तभी होगा जब उसको काउंसिल ऑफ स्टेट, Rajya Sabha दो तिहाई बहुमत से कहेगा कि इस सर्विस की आवश्यकता है। उसके लिए कंसेंसस बनाने के लिए बहुत प्रयास किए गए। और अगर मैं कहूं कि इस अमेंडमेंट से पहले अगर हम बात करें तो 1950 में जो पहला लॉ कमीशन था उसने भी कहा था कि आईएएस के तर्ज के ऊपर एक ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विस होनी चाहिए। उसके बाद आ, मैं समझता हूं चीफ जस्टिस की जो कॉन्फ्रेंसेज हुई उसमें कम से कम तीन कॉन्फ्रेंसेज में इसके लिए प्रस्ताव रखे गए और उनको पास भी किया गया, पारित भी किया गया। पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी ने भी अपनी एक रिपोर्ट में ये कहा गया कि हमें ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विस की आवश्यकता है, क्योंकि जो स्टेट्स हैं वो जनरली रिक्रूटमेंट में काफ़ी समय लगा देती हैं, जिसकी वजह से काफ़ी पद खाली पड़े रहते हैं और खाली पद रहने से जुडिशियल काम कहीं ना कहीं एडवर्सली अफेक्ट होता है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के कहने के।
सेंट्रल गवर्नमेंट की मंशा के बावजूद इसको कार्यान्वित इसलिए नहीं किया जा सका क्योंकि बहुत सारी जो हमारी हाई कोर्ट्स हैं वो इसके लिए तैयार नहीं हो रही हैं। आज जो सिस्टम है, आज के सिस्टम के अंदर जो हाई कोर्ट में जुडिशरी की अपॉइंटमेंट होती है वो हाई कोर्ट करती है, या तो हाई कोर्ट खुद करती है या वो यूपीएससी अपना जो स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन है उनकी मदद से करती है। तो किस कहीं ना कहीं एक जो व्यवस्था है उसके अंदर जो हाई कोर्ट्स हैं वो अपनी ये जो अपॉइंटमेंट की पावर है उसको वो छोड़ना नहीं चाहते। लेकिन संविधान में भी जो कहा गया है, ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विस की जो बात की गई है वो सिर्फ डिस्ट्रिक्ट जज लेवल पर कही गई है, ना कि मजिस्ट्रेट लेवल पर, क्योंकि हम जानते हैं कि हाई कोर्ट के नीचे दो लेवल हैं, मजिस्ट्रेट लेवल है, डिस्ट्रिक्ट लेवल है।
डिस्ट्रिक्ट लेवल
तो जो हम ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विस की बात कर रहे हैं, हम सिर्फ डिस्ट्रिक्ट लेवल की बात कर रहे हैं, ना कि उसके नीचे वाले की बात कर रहे हैं। अगर ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विस का रिक्रूटमेंट किया भी जाता है तो वो सिर्फ डिस्ट्रिक्ट लेवल पर ही होगा, ना कि मजिस्ट्रेट लेवल पर होगा।
यानी कि मजिस्ट्रेट लेवल पर जो पावर है वो हाई कोर्ट और वहाँ पर जो लोकल अधीनस्थ सेवा है, बोर्ड है, उसके अधीन ही होगा, आप ये कह रहे हैं।
उनके अभी भी होगा इस व्यवस्था के अंदर भी जो संविधान में प्रावधान है वो अभी भी उसके अंदर ही होगा, क्योंकि जब हम ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विस की बात कर रहे हैं तो संविधान उसके लिए जो प्र, प्र, उसमें प्रावधान है वो प्रावधान सिर्फ डिस्ट्रिक्ट जजेस के लेवल पर है, ना कि उसके नीचे वाले लेवल पर।
सतीश जी, क्यों हाई कोर्ट या फिर स्टेट इसके लिए तैयार नहीं दिख रहे हैं? अगर इसमें इतनी सब कुछ दिख रहा है और पाँच हज़ार पद खाली हैं, कहा जा रहा है कि स्टेट उनको समय पर भर नहीं पाते और उस तरीके का पोटेंशियल जो यूथ में है और जो आगे तक जा सकता है उनके लिए एक बाधा के तौर पर दिखता है फिलहाल जो वर्तमान सिस्टम है।
जैसे मल्होत्रा जी ने बताया, उसकी बैकग्राउंड भी बताई और उसकी समस्या भी बताई। आज की तारीख में जो है, जब भी रिक्रूटमेंट lower judiciary का होता है तो control by the high court, और ये बात सुप्रीम कोर्ट ने भी मान ली है कि उसका जो कंट्रोल होगा वो हाई कोर्ट के पास होगा, कंसर्निंग हाई कोर्ट के पास होगा। जो बादल का केस था, फेमस केस है, उसके अंदर उन्होंने ये बात मानी हुई है। तो हाई कोर्ट उसको छोड़ना नहीं चाहता। दूसरा, स्टेट के बाहर का होगा, ऑल इंडिया सर्विस होगी, तो हो सकता है कि उस स्टेट में दूसरे स्टेट के लोग आ जाएं कंपटीशन में, तो उनका स्टेट का जो कैंडिडेट है वो नेग्लेक्ट होगा, तो इसलिए स्टेट भी छोड़ना नहीं चाहता। अब हमेशा जो है प्रीफरेंस जो है लोकल कैंडिडेट को दिया जाता है, हालांकि कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन प्रैक्टिस में देखा जाएगा तो प्रैक्टिस में वो हमेशा लोकल कैंडिडेट को देते हैं कि भाई हमारे स्टेट का इसको यहाँ फर्स्ट प्रीफरेंस दे देते हैं अगर वो क्वालिफाई कर रहा है तो। ये बात उनके हाथ से निकल जाएगी। अच्छा, और जो आज के है गवर्नर करता है on the recommendation of the high court, जो भी लिस्ट आती है supported by the service commission, state service commission, और उसको करता है। तो जो बॉटम लाइन है जो बताई गई है वो यही है कि कोई भी स्टेट या कंसर्निंग हाई कोर्ट अपनी पावर देना नहीं चाहता। अभी आपने कहा कि अभी नाइन हाई कोर्ट्स ने उसको अप्रूव नहीं किया, lower judiciary की बात चल रही है, उसको अप्रूव नहीं किया।
हम्म। जी जी।
lower judiciary तो बाद में है, पहले तो ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विस ही नहीं है।
हम्म।
और तो और हाई कोर्ट जजेस के भत्ते जो हैं अलाउंसेस, उनमें यूनिफॉर्मिटी नहीं है।
हर हाई कोर्ट का अपना हिसाब है, कोई किसी को ज़्यादा कुछ अलाउंस देता है, किसी को कुछ और अलाउंस देता है। तो ये जो विविधता है वो उसके साथ अपने हिसाब से चलती है, लोकल के हिसाब से चलती है और उनमें वो कंप्रोमाइज़ करने के लिए तैयार नहीं है।
कंप्रोमाइज करने को तैयार नहीं है, उसके हित या फिर उसके कारण अलग अलग हो सकते लग रहा है।
अलग अलग हो सकते हैं और उसमें लोकल एलिमेंट ज़्यादा रहता है अपनी सुपरमेसी रखने के लिए।
सत्या, न्यायिक सेवा देश में जिस तरीके की हालत है और बर्डन मैं कहूँ कि बोझ बढ़ता जा रहा है, सरकार के कॉन्सेप्ट एक परीक्षा ओवरऑल यूपीएससी की तर्ज पर या कोई इसी तरह के फॉर्मेट नीट की बात या अलग अलग विकल्प हो सकते हैं, उसकी ज़रूरत जो है वो कितनी अहम आज के दौर में दिख रही है और जो उसके नफ़ा नुकसान उस नज़रिए से अगर देखा जाए इस पूरे कॉन्सेप्ट को।
देखिए, एक विरोधाभास है इसमें, और विरोधाभास जो हाई कोर्ट्स की जो पावर है और जो state government under article two twenty, two thirty three and two thirty four, ये उनके पास है। हाई कोर्ट्स ये अपॉइंटमेंट्स करती हैं, स्टेट गवर्नमेंट्स के हाथ में भी नहीं है। जो हाई कोर्ट्स का जो कॉन्सेप्ट है हमारे संविधान में, हाई कोर्ट्स को एक तरह से इंडिपेंडेंट बॉडी के रूप में कंसीव किया गया था और सुप्रीम कोर्ट का कोई पावर ऑफ सुपरिटेंडेंस नहीं है उनके ऊपर, वो इंडिपेंडेंट है। सुप्रीम कोर्ट अगर चाहे कि हम अपने मर्जी से हाई कोर्ट्स को चलाएं, वो नहीं हो सकता है। अलबत्ता जो सबॉर्डिनेट कोर्ट्स हैं वो हाई कोर्ट्स के अंडर में है, उनको ये अपने हिसाब से चला सकते हैं, उनके सारे पावर्स इनके अंडर में हैं। और सारे अपॉइंटमेंट्स जो हैं सबॉर्डिनेट कोर्ट्स के वो हाई कोर्ट्स के अंदर में हैं। विरोधाभास मैंने कहा वो ये है कि हाई कोर्ट्स अपनी उनको जो जिम्मेदारी निभानी है, जो सबॉर्डिनेट कोर्ट्स में जो अपॉइंटमेंट्स हैं उनके समय पे कितनी vacancies होनी है उसके हिसाब से समय पे अपॉइंटमेंट्स हों, ये वो नहीं कर रही हैं और ये इस मामले में ये उनकी बहुत बड़ी फेलियर है। और विरोधा, विरोधाभास ये है कि इसके बावजूद हाई कोर्ट्स इसका विरोध कर रही हैं। तो एक ऐसी स्थिति बनी है जिसमें हाई कोर्ट्स ने अपनी जिम्मेदारी सही ढंग से नहीं निभाई है, जिसके कारण जो इक्कीस हज़ार के लगभग जो पद हैं सबॉर्डिनेट कोर्ट्स में, उसमें से करीब पाँच हज़ार खाली हैं। और इसके कारण जो आप और हम और लाखों करोड़ों लोग जो हैं जिनको जो न्याय की आशा में कोर्ट के दरवाजे खटखटाते हैं, उनको न्याय की आशा में अभी तक इंतज़ार करना पड़ रहा है। तो ये जो स्थिति है उसके लिए हाई कोर्ट्स एक तरह से कहें कि पूरे तौर पे जिम्मेदार हैं, लेकिन ये वही हाई कोर्ट्स फिर उसका विरोध भी कर रहे हैं। अब इस विरोध का समाधान क्या हो सकता है? देखिए, एक दिक्कत यह है कि संविधान जो है हमारा ढांचा संघीय है, लेकिन इस तरह की व्यवस्था है जिसमें कहीं कोई संकट आए तो फिर वो यूनिटरी हो जाता है। जो ढांचा संघीय है उसमें हाई कोर्ट्स को एक इंडिपेंडेंट बॉडी के रूप में कंसीव किया गया, बहुत सारे पावर्स उनके हैं जो अलग हैं। अभी जो बातचीत चल रही है और वो बातचीत इसी संदर्भ में चल रही है कि ऐसी स्थिति बन रही है जिसमें इसके बगैर कुछ हो नहीं सकता है। तो जो सुप्रीम, जो सरकार चाह रही है, पिछले मई में जो जस्टिस सेक्रेटरी हैं, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के सेक्रेटरी जनरल को एक चिट्ठी लिखी कि ये स्थिति है और हम ये चाहते हैं कि एक सेंट्रलाइज सिस्टम बने जिसके तहत एक इम्तहान हो और उसमें सिलेक्शन हो सबॉर्डिनेट कोर्ट जजेस का। लेकिन उसमें बहुत सारे स्टेट्स ने, खासकर वेस्ट बंगाल ने और केरला ने, और आपको आश्चर्य होगा बीजेपी रूल्ड असम ने भी इसका विरोध किया और बहुत सारे स्टेट्स ने इसका विरोध किया और बहुत सारे स्टेट्स ने इसका समर्थन किया। हाई कोर्ट्स में भी कुछ हाई कोर्ट्स ने इसका समर्थन किया है, कुछ विरोध किया है। बीच का रास्ता निकालने के लिए सुप्रीम कोर्ट इस मामले की सुनवाई कर रहा है, क्योंकि जो चिट्ठी गई थी जो जस्टिस सेक्रेटरी से, जो सुप्रीम कोर्ट के सेक्रेटरी जनरल को, उसको पीआईएल में तब्दील कर दिया गया था और पिछले जुलाई महीने से अब तक इसकी सुनवाई चल रही है। अब इस मामले पे एक तरह से कहें कि सुप्रीम कोर्ट ने अरविंद दत्तार साहब हैं सीनियर एडवोकेट, उनको एमाइकस क्यूरी नियुक्त किया था। एक तरह से स्टैंड स्टिल की स्थिति है और मामला वहीं का वहीं रुका हुआ है, क्योंकि बहुत सारे हाई कोर्ट्स ने विरोध किया, बहुत सारे राज्य सरकारों ने विरोध किया।
लेकिन सवाल
सुप्रीम कोर्ट ने एक चीज़ साफ की है, वो बार बार लोगों अलग अलग राज्य सरकारों को और हाई कोर्ट्स को ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि हम किसी का भी कोई अधिकार नहीं ले रहे हैं, जो अभी जो व्यवस्था चल रही है वही व्यवस्था चलेगी। हम सिर्फ इतना कर रहे हैं कि जो एग्जामिनेशंस हैं, जो रिक्रूटमेंट ऑफ जजेस के लिए, उसकी व्यवस्था हम सेंट्रलाइज कर रहे हैं और जो इंटरव्यू पैनल होगा उसमें अलग अलग स्टेट्स के लिए जो इंटरव्यूज होंगे उसमें जो हाई कोर्ट्स के रिप्रेजेंटेटिव्स हैं वो वहाँ रहेंगे। तो ये साफ करने के बाद भी अभी एक तरह से कहें कि आ, आ, स्थिति वहीं की वहीं है और इस पे आगे क्या होगा ये सुप्रीम कोर्ट में तय है। चूँकि जो पॉलिटिकल लेवल पे इस तरह की चीज़ें अगर आप बात करें कि सेंट्रलाइज सिस्टम आएगा तो संघीय ढांचा खराब हो जाएगा, इसका हल्ला हंगामा होने लगता है। और सुप्रीम कोर्ट में भी वेस्ट बंगाल ने जिस तरह से इसका विरोध किया और केरल ने, उसके बाद यही लग रहा था। अब आगे ये डिपेंड करता है कि सुप्रीम कोर्ट इस मामले को किस तरह से आगे ले जाती है। अगर कोई जुडिशियल ऑर्डर होता है तो फिर शायद सबके लिए बाध्यकारी होगा, लेकिन वो जुडिशियल ऑर्डर बहुत ही कहें सोच समझ के करना पड़ेगा, जिसमें कि राज्य सरकारों की और हाई कोर्ट्स की जो आ, उनके जो कंसर्न्स हैं उनको कैसे एड्रेस करें, और एट द सेम टाइम ये जो स्थिति बनी है जिसमें पाँच हज़ार पद रिक्त हैं उनको कैसे समय पर भरा जा सके।
बाध्यकारी होगा, लेकिन लेकिन सत्या, दो बातें जो दलील मैं पढ़ रहा था कि अलग अलग न्यायालयों की स्टेट की ओर से आई थी इसके विरोध में, दो बड़ी दलीलें हैं। मैं चाहूँगा बलोता साहब आप इस पर थोड़ा सा बताएँ कि वाकई दलील दमदार है या फिर दलील किसी हित को छिपाने के लिए आगे की जा रही है। उनका कहना है कि इस तरह के जो मामले हैं सीआरपीसी और सीपीसी के प्रावधान के तहत अधीनस्थ जो न्यायालय हैं वहाँ पर लिखित आदेश लोकल लैंग्वेजेस में होते हैं, और जब आप भारतीय एक कॉमन एग्जाम करेंगे तो केरल के बंदे को हो सकता है उत्तर प्रदेश में वहाँ पर नौकरी करनी पड़े और उत्तर प्रदेश वाले को असम या केरल में। तो क्या भाषा वहाँ पर बड़ी बाधा के तौर पर हो सकती है? ये दलील कितनी दमदार है, कमजोर है?
आ, मैं समझता हूँ ये बिल्कुल ही निर्थक एक आर्ग्यूमेंट है जो वैलिड नहीं है। उसका मेन कारण ये कि आज भी देखिए हमारे देश में जो ऑल इंडिया सर्विसेज के लिए रिक्रूटमेंट होता है, जिसके लिए यूपीएससी एग्जाम कंडक्ट करता है, एक दिल्ली का कैंडिडेट पास करता है उसकी पोस्टिंग आप उसको केरला कैडर दे देते हैं, वो जाके वहाँ कैसे सक्सेसफुल होता है। एक आईपीएस ऑफिसर है वो उत्तर प्रदेश को बिलोंग करता है, उसकी पोस्टिंग जाके तमिलनाडु में हो जाती है, वो कैसे सक्सेसफुल हो सकता है। अगर ऑल इंडिया सर्विसेज में ये ठीक हो सकता है, आईएएस में और आईपीएस में हो सकता है, तो अगर कॉन्स्टिट्यूशन में उसका प्रावधान है तो हम कानून बना करके ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विस बना करके उनको भी उसी तरह की ट्रेनिंग दे करके और उनकी जब तक पोस्टिंग हो उससे पहले उनको ट्रेनिंग दी जाए, उनको भाषा का ज्ञान दिया जाए और अगर वो भाषा का एग्ज़ाम क्वालिफाई करें तभी उनकी वहाँ पोस्टिंग दी जाए, नहीं तो उनको पोस्टिंग नहीं दी जाए। और ये ऑल इंडिया सर्विसेज में भी होता है। और मैं समझता हूँ उसी तर्ज पे ये कार्य किया गया। और ये जो प्रश्न उठा जो अब हम डिस्कस कर रहे हैं आज, आई थिंक उसका मेन मुद्दा ये है कि अभी कल ही माननीय विधि मंत्री जी का एक स्टेटमेंट आया कि हम ऑल इंडिया जो एक एग्जामिनेशन करना चाहते हैं। उन्होंने ये भी कहा कि मैं ऑल इंडिया एग्जामिनेशन की बात कर रहा हूँ, मैं ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विस की बात नहीं कर रहा हूँ। मैं समझता हूँ जब तक ये ऑल इंडिया एग्जामिनेशन का कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हो जाता कि जब वो कहते हैं कि मैं सिर्फ एग्जामिनेशन की बात कर रहा हूँ, ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विस की बात नहीं कर रहा हूँ, तो इन दोनों में फ़र्क क्या रह जाएगा। अगर आप ऑल इंडिया एग्जामिनेशन कंडक्ट करेंगे तो ऑब्वियसली ये उसी तर्ज पे होगा, कुछ ना कुछ उसी तर्ज पे होगा जिस पे आईएएस और आईपीएस के एग्जामिनेशन होते हैं। आप कंसर्न हाई कोर्ट से vacancies मांगेंगे कि आपकी स्टेट में कितनी vacancies हैं, उसके लिए एग्जाम कंडक्ट करेंगे, फिर कैंडिडेट्स को एलोकेट करेंगे। जब आप एलोकेट करेंगे तो उनके लिए एक प्रॉपर ट्रेनिंग प्रोग्राम अगर आप दे देते हैं तो ये भाषा वाला जो इशू है ये मैं समझता हूँ कोई दुविधा का पॉइंट नहीं है, कोई कारण नहीं है to stop the implementation of All India Judicial Service provision in the constitution.
Satya, पारदर्शिता बढ़ेगी या फिर जो दलील दी जा रही कि भाषा एक वो है, दूसरा कहा जा रहा है कि इससे जो प्रमोशन अधीनस्थ सेवा के जजेस होंगे और जो दूसरे जजेस हैं उसमें कहीं टकराव आ सकता है प्रमोशन के दरमियान या जब वो एक टेबल पर आने की तैयारी में होंगे तब।
देखिए, पहले मैं भाषा वाले प्रश्न का उत्तर देना चाहूँगा। भाषा वाले प्रश्न पे ये है कि हमारे देश में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो एक से अधिक भाषाएँ जानते हैं, बोलते हैं, लिखते हैं। हिंदी, अंग्रेजी, तमिल, मलयालम, मेरे कई मित्र हैं दक्षिण भारत से। आपको आश्चर्य होगा कि वो न सिर्फ दक्षिण भारत के भाषाएँ जानते हैं बल्कि उनमें से कई हैं जो उड़िया और बांग्ला बोलते हैं, लिखते हैं। तो ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो कि कई भाषाएँ जानते हैं, लिखना बोलना। लेकिन जो व्यावहारिक चीज़ है वो ये है कि उस जो सुप्रीम कोर्ट में जो बातचीत चल रही थी उसमें ये हो रहा था कि हर कैंडिडेट को ये ऑप्शन होगा कि वो अपनी तरफ से ऑप्शन देगा कि हम किन किन भाषाओं के में हम पारंगत हैं। वो उन भाषाओं के बारे में ये दे देगा कि इन इन भाषाओं उनको, जैसे कोई अगर कहता है कि वो उस हिंदी पे उसकी पकड़ है तो उसको हिंदी भाषी राज्यों में, हिंदी भाषी दस ग्यारह राज्य हैं उनमें से किसी राज्य में दिया जा सकता है। या कोई ऐसा व्यक्ति है जो पुदुचेरी का है या तमिलनाडु का है या केरल में भी ऐसे लोग हैं या कर्नाटक में भी ऐसे लोग हैं जिनको तमिल भाषा का ज्ञान है, तो इस तरह के ऐसा नहीं है कि इसको क्रियान्वित नहीं किया जा सकता है। ऐसे कैंडिडेट्स होंगे जो कि एक से ज़्यादा भाषाएँ जानते हैं, वो तमिलनाडु या केरल या कई ऐसे इलाके हैं कर्नाटक के जो कि मराठी भाषी हैं। तो ये कोई बहुत बड़ी समस्या नहीं है और ऐसे लोग हैं अपने यहाँ जो एक साथ कई भाषाएँ जानते हैं। महाराष्ट्र के अधिकांश लोग हिंदी भी जानते हैं, मराठी भी जानते हैं। तो ये बहुत बड़ी समस्या नहीं है और कैडर मैनेजमेंट जिस तरह से आईएएस आईपीएस में होता है उस तरह से हो सकता है। जो बेहतर चीज़ है इस सिस्टम की, बगैर ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विस को गए हुए अगर एक सेंट्रलाइज एग्जामिनेशन सिस्टम क्रिएट होता है तो कम से कम जो समय पे जो भी रिक्तियां हैं उनको हम भर सकते हैं। और ये जो बहुत पाँच हज़ार पोस्ट वेकेंट हों और आज के समय में जबकि जो बल्क ऑफ जो जो ये कहें पेंडेंसी है, करीब दो करोड़ तीस लाख से लेके ढाई करोड़ के लगभग पेंडेंसी है जो ट्रायल कोर्ट्स में है, तो उनको टैकल करने के लिए जो आ, हमें जो वर्कफोर्स चाहिए, जुडिशियल वर्कफोर्स, वो मिल सकता है। देखिए, कुछ न कुछ कमियां रहेंगी, चाहे आप कोई भी व्यवस्था लाएं उसमें कुछ न कुछ कमियां रहेंगी, लेकिन अभी जो समस्या हम लोग झेल रहे हैं पूरे हिंदुस्तान में, उसके लिए ये जो सुझाव आया है सरकार की तरफ से, सुप्रीम कोर्ट को लिखा गया है और सुप्रीम कोर्ट इस पर सुनवाई कर रहा है एक पीआईएल के रूप
आप करें कि कॉमन सेवा की बजाय कॉमन एग्जाम ही काफी है।
एग्जाम, इसलिए कि कॉमन सेवा के लिए आपको कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स चाहिए और वो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट आप यहाँ टू थर्ड्स जो पार्लियामेंट में है बोथ the houses में चाहिए, उसके बाद हाफ द स्टेट लेजिस्लेचर का चाहिए, वो होगा नहीं होगा। बीच का रास्ता ये है कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश से अगर इस तरह की चीज़ कोई निकल के आती है तो बगैर वो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट का रूट लिए हुए ये चीज़ हासिल की जा सकती है।
सतीश जी, वाकई क्या कॉमन एग्जाम भी एक इसका विकल्प हो सकता है जिसकी बात कानून मंत्री ने कही है?
देखिए, आइडिया तो अच्छा है। पहले तो भाषा की बात करते हैं। आज हर स्टेट अपनी भाषा को प्रमोट कर रहा है, इतना कि शहर के नाम तक उन्होंने बदल दिए। मद्रास को उन्होंने चेन्नई कर दिया, अभी मद्रास हाईकोर्ट चल रहा है, बेंगलुरु को बेंगलुरु कर दिया। तो इस तरह से हर स्टेट अपने भाषा के नाम पर पॉलिटिक्स करता है और चलाता है। जब जुडिशरी का सवाल आता है तो वहाँ पर जो लोअर लेवल पर अगर आपने देखे हो तो डॉक्यूमेंट बहुत माइन्यूटली आते हैं, जैसे कि किसने मर्डर किया, आई विटनेस क्या है क्या नहीं, तो उस समय लोकल लैंग्वेज में अपना स्टेटमेंट देते हैं। तो उसको पढ़ने के लिए मजिस्ट्रेट को पूरा पूरा डॉक्यूमेंट देखना पड़ेगा। आप जो कहते हैं कि वो ट्रेनिंग से हो सकता है, हो सकता है, ऐसी कोई बात नहीं है, ये तो कैंडिडेट के ऊपर डिपेंड करेगा। लैंग्वेज तो चेंज होगी नहीं कि whether he would like to have this state language और नॉट, और वो उसको इतना पारंगत है या नहीं है कि उसमें वो कर पाएगा कर नहीं पाएगा। लेकिन लैंग्वेज तो lower judiciary की बनी रहेगी और वो भी लोकल लैंग्वेज रहेगी। तो अब कैंडिडेट पे आपको डिपेंड करता है कि आप इतने कैंडिडेट पा पाएंगे। अब फॉर एग्जांपल एक कोई स्टेट ऐसा है जहाँ के कैंडिडेट में टैलेंट नहीं है और वो क्वालिफाई नहीं कर पाता, ये आ जाता है और उसको कहीं दिया जाता है तो वो कहेगा साहब मेरे से तो बस की नहीं है, मैं तो नहीं कर पाऊंगा इसका, और वो सीख नहीं पाएगा वहाँ पर। अब क्या होता है कि आईएएस में मसूरी के अंदर जो है लाल बहादुर शास्त्री एकेडमी के अंदर वो उनको छः महीने की ट्रेनिंग देते हैं ताकि उनको वर्केबल नॉलेज हो जाती है। लेकिन इसका मतलब नहीं कि वो पारंगत हो गए उस लैंग्वेज के अंदर। They have only workable knowledge, not detail. But judiciary के अंदर हमें बहुत डिटेल में आदमी चाहिए जो उसको पढ़ सकता है।
यानी ये एक प्रॉब्लम है, दलील इसमें दम है।
हाँ, इसमें थोड़ा सा दम ये है कि उसको बहुत ही पारंगत देखना पड़ेगा, बहुत माइन्यूटली देखना पड़ेगा कि वहाँ पर जो डॉक्यूमेंट्स हैं, आपको याद होगा यूपी के अंदर अभी भी उर्दू के अंदर ऑप्शनल पेपर है, क्योंकि जो पुराने पेपर्स हैं या जो पुराने चले आ रहे हैं वो भी अभी उर्दू में ही हैं।
तो उसमें भी ऑप्शनल दिया हुआ था। तो इस तरह से ये लैंग्वेज तो आपकी प्रॉब्लम थोड़ा सा इसके अंदर है कि आप कैंडिडेट इतने पा पाएँगे जो दूसरी लैंग्वेज को सीख पाएँ या नहीं सीख पाएँ। कोई ज़माना था कि भाई इलाहाबाद हाई कोर्ट और इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के बच्चे आते थे, कभी मद्रास के बच्चे आते हैं, या वो स्टेट के ऊपर डिपेंड करता है। अगर मान लीजिए सपोज के नॉर्थ के ही चले गए सारे बच्चे, तो क्या वो सीख पाएंगे वहाँ की लोकल लैंग्वेज इतनी माइन्यूटली? वो एक क्वेश्चन उस पर देखना पड़ेगा। और क्या उसकी ट्रेनिंग होगी, छः महीने की होगी, साल भर की होगी या नहीं होगी। दूसरा, जैसे सत्य जी ने कहा कि जहाँ तक है ये एंट्रेंस एग्जाम, इसमें कोई बुराई नहीं है, आप इसका एंट्रेंस एग्जामिनेशन ले लें। और बाकी जो 234 के अंदर उन्होंने दिया आर्टिकल में कि स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन और हाई कोर्ट मिलकर के उसका सेकंड एग्जामिनेशन ले लें, प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन यहाँ हो जाए, मेन एग्जामिनेशन वहाँ ले लें। मेन में हो सकता है रिटन एग्जामिनेशन लें और हो सकता है कि वो उसके अंदर ओरल एग्जामिनेशन ले और वहाँ से उसको पोस्टिंग कर दें और उसको स्टेट तो मिलेगा मिलेगा जो भी है जो अलॉट किया गया है, वो पॉसिबल हो सकता है। तो उससे क्या है कि मिनिमम स्टैंडर्ड जो है वो आपको मिल जाएगा। अभी आप देखेंगे एक पर्टिकुलर स्टेट का नाम नहीं लेना चाहिए, उसका मजिस्ट्रेट कुछ कर ही नहीं पाता। अभी जब हमारे यहाँ आते हैं ऑल इंडिया सर्विसेज के अंदर या हमारे ट्रिब्यूनल में या हाई कोर्ट में आते हैं, वो कुछ कर ही नहीं पाते कि हम तो इस लैंग्वेज के अलावा कुछ कर ही नहीं सकते। लेकिन जब आप उनको देखेंगे वास्तव में तो जब मिनिमम स्टैंडर्ड होगा तो कम से कम कुछ तो है उसके अंदर।
सत्य, do you agree?
मैं एक बहुत ही व्यावहारिक चीज़ है, बहुत आराम से की जा सकती है। वो ये है कि सपोज़ एक साथ ऑल इंडिया लेवल का एग्ज़ाम होता है, एक लैंग्वेज का पेपर होगा जो कि अलग अलग स्टेट्स के लिए होगा, जो उस लैंग्वेज के पेपर को क्वालिफाई करेगा वही उस स्टेट के लिए उसका नाम कंसिडर होगा। और ये कोई बहुत बड़ी समस्या नहीं है। मैं कह रहा हूँ कि मल्टीलिंगुअल सोसाइटी है हमारी, जैसे आप जो बंगाल के लोग हैं या उड़ीसा के लोग हैं, असम के लोग, असम के लोग, बहुत सारे असम के लोग हैं जिनको बांग्ला आती ही आती है, या उड़ीसा के लोग हैं उनको बांग्ला आती है। इस तरह से जो बिहार का बंगाल से सटा हुआ इलाका है, मेरे कई मित्र हैं जो कि बांग्ला में बहुत पारंगत हैं। तो मैं कह रहा हूँ कि इस तरह से ये समस्या उतनी बड़ी नहीं है। मैं कह रहा हूँ कि आवश्यक यह है कि ऑल इंडिया लेवल पे जुडिशरी का एक एग्ज़ाम कंडक्ट हो और उसमें लैंग्वेज का एक पेपर हो सकता है कि जो तमिल लैंग्वेज का पेपर क्लैरिफाई सॉरी क्लियर करेगा, वही तमिलनाडु या पुदुचेरी के लिए उसकी नियुक्ति होगी।
अब कहें भाषा मतलब इतना बड़ा हर्डल नहीं है।
ये उत, उतनी बड़ी समस्या नहीं है। समस्या जो है, जो जहाँ पे है वो पॉलिटिकल है। पॉलिटिकल ये है कि और कुछ जो हाई कोर्ट्स को अपने इंडिपेंडेंस को लेकर, क्योंकि देखिए एक ऐतिहासिक तथ्य ये है कि सुप्रीम कोर्ट बहुत नई संस्था है, 1950 में क्रिएट हुई है कॉन्स्टिट्यूशन के तहत, जबकि हाई कोर्ट्स हैं, चाहे वो मद्रास हाई कोर्ट हो, चाहे कलकत्ता हाई कोर्ट हो, पटना हाई कोर्ट हो, इलाहाबाद हाई कोर्ट हो, ये बहुत पुरानी संस्थाएं हैं। ये सौ साल से ज़्यादा इनका सबका वजूद रहा है। तो इसीलिए इसी के मद्देनज़र जब संविधान बना था तो हाई कोर्ट्स को एक इंडिपेंडेंट एंटिटी के रूप में कंसीव किया गया था।
okay.
तो ये हाई कोर्ट्स जो हैं, जो उनकी इंडिपेंडेंस है, उनको छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। इसमें एक कहें कि उनकी एक इंस्टीट्यूशनल प्राइड जो है वो भी एक इशू है, बट इसके बावजूद ये चीज़ संभव है अगर प्रैक्टिकली इसको इम्प्लीमेंट किया जाए। बहुत बड़ी समस्या नहीं आनी चाहिए।
मल्होत्रा साहब, क्योंकि जो उन्होंने कहा कि प्राइड बेशक है, लेकिन इसके साथ आरोप भी लगते हैं कि जब स्टेट वाइज इस तरह का सिलेक्शन होता है तो जो सीनियर वरिष्ठ वकील उस राज्य के होते हैं, जो जज माननीय न्यायाधीश हैं जो कार्यरत होते हैं, भाई भतीजावाद के आरोप खुले तौर पर लगते रहे हैं और ये कोई नई बात नहीं है। क्या इस नए सिस्टम की ज़रूरत इसलिए भी है कि वो पारदर्शिता जिसे हम एक आम हिंदुस्तानी अब चाहता है उसे दिखाने के लिए इस तरह के सिस्टम की ज़रूरत है? और एक और जो आरोप लग रहा है कि इस सिस्टम के इम्प्लीमेंट करने के बाद जो फाइनली collegium सिस्टम है कहीं उससे टकराएगा तो नहीं?
मैं आपके इस विचार से सहमत हूँ कि पारदर्शिता की जहाँ तक आप बात कर रहे हैं, अगर ऑल इंडिया एग्जामिनेशन होता है तो पारदर्शिता सामने आएगी। उससे पहले मैं सत्य जी के इस विचार से भी सहमत हूँ कि लैंग्वेज कोई बहुत बड़ा बैरियर नहीं है, और जस्टिस चंद्रा ने भी ये कहा बहुत बड़ा बैरियर नहीं है, लेकिन उन्होंने ये कहा कि जो लेवल है आपका लैंग्वेज का, नॉलेज है लैंग्वेज की जुडिशरी में, उसका जो लेवल है it has to be much higher than what it is for an IPS officer और आईएएस ऑफिसर। वो भी उनका कहना ठीक है, लेकिन ये बहुत बड़ा इशू नहीं है, इसको सॉर्ट आउट किया जा सकता है। जहाँ तक पॉलिटिकल विल की बात है, मैं समझता हूँ पॉलिटिकल विल में कहीं भी कोई कमी नहीं है। मुझे याद आ रहा है कि 2016 में जब दिल्ली हाई कोर्ट के 50 साल पूरे हो रहे थे, 50 साल पूरे होने पे प्रधानमंत्री ने खुद इस बात को, मुद्दे को उठाया था कि इसके ऊपर विचार होना चाहिए ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विस के ऊपर। और जहाँ तक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की बात है, एक एक मुझे कंप्लीट करने दी, जहाँ तक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की बात है, आर्टिकल 312 में ही कहा गया है कि अगर council of states with two third majority resolution लेकर के आती है तो इस पर कानून बन सकता है और उस कानून को अमेंडमेंट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन नहीं माना जाएगा।
अच्छा,
सो, वो आई थिंक हमारे एक बहुत फेवरेबल पॉइंट है कि पार्लियामेंट उसके ऊपर कानून बना सकती है and it will not be taken as a constitutional amendment. तो जो हमारा वो लार्जर प्रोसीजर है कि दोनों हाउसेज में टू थर्ड मेजोरिटी चाहिए और
उसके बजाय ऐसे
और इसका स्टेट में जाएगा
हाफ ऑफ द स्टेट चाहिए, शायद उसकी आवश्यकता नहीं रहेगी।
ना पड़े।
पारदर्शिता भी आएगी, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं अगर ऑल इंडिया एग्जामिनेशन होता है। लेकिन फिर से सवाल वही उठता है कि क्या आप ऑल इंडिया एग्जामिनेशन कर सकते हैं without constituting an all India judicial service? क्यों? उसके लिए आपको सभी हाई कोर्ट्स की सहमति चाहिए और वो सहमति ही नहीं बन रही है।
राइट सर,
जब आज की तारीख में सहमति नहीं बन रही है तो एग्जाम के लिए सहमति कहां से बनेगी?
इसके चलते
ये एक बहुत बड़ा मुद्दा है। पॉलिटिकल विल है, हाई कोर्ट अपनी पावर नहीं छोड़ना चाहते, वही एक इशू आ रहा है, जबकि सुप्रीम कोर्ट ने भी इस बात को माना है कि ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विस होनी चाहिए।
सहमति जताई थी।
मुझे एक और किस्सा याद आता है, जब लोढ़ा साहब ने ओथ ली थी एज चीफ जस्टिस, ओथ लेने के तुरंत बाद जो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी उसमें भी उन्होंने कहा था कि हमारे देश को ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विस की जरूरत है।
फाइनल कमेंट सर.
ये मैंने मैंने पॉलिटिकल विल की बात नहीं की, पॉलिटिकल अपोजिशन की बात की। जैसे वेस्ट बंगाल से अपोजिशन है, केरल से अपोजिशन, इस तरह की बात की, पॉलिटिकल विल की बात नहीं की। और पॉलिटिकल विल रहते हुए भी इसमें शायद दिक्कत हो।
ओके
ये पॉलिटिकल विल नहीं, पॉलिटिकल अपोजिशन की बात कर रहा हूँ, जो डिफरेंसेस हैं बिकॉज ऑफ आइडियोलॉजिकल रीजंस, उसकी बात मैं कर रहा था।
देखिए, पारदर्शिता का जहाँ तक सवाल है, I agree with Malhotra साहब की ये तो आएगी आएगी जब ऑल इंडिया सर्विस होगी तो।
Satish sir,
भाई भतीजावाद का एग्जाम्पल आपने देखा है कि दिल्ली हाई कोर्ट ने एक एग्जामिनेशन कंडक्ट किया था, वो चैलेंज हुआ, बाद में उसमें कंप्रोमाइज़ हो गया, पोस्टें बढ़ गई, जिन्होंने चैलेंज किया था उनको भी एडजस्ट कर लिया गया।
तो इस तरह से एक पंजाब हरियाणा में था 85 के अंदर एग्जामिनेशन हुआ कोई रिटन टेस्ट नहीं था सिर्फ़ ओरल टेस्ट के ऊपर उन्होंने सारे जुडिशरी के भर दिए।
यानी कि वहाँ भी आप कह रहे हैं कि
और जो एडहॉक जज था हाई कोर्ट का वो उसका इंचार्ज बना दिया गया।
लेकिन कह रहे हैं कि इस इस, इस
लेकिन जब आप ऑल इंडिया सर्विस करेंगे तो ये चीज़ें दूर हो जाएँगी।
और लोकल जो टैलेंट है उसको ऊपर तक जाने का मौका मिल सकता है।
मिलेगा जहाँ टैलेंट तो कहीं लोकल हो या इंडिया का हो या कहीं का भी हो टैलेंट तो हमेशा ऊपर जाएगा जाएगा। उसके लिए आपको किसी बैसाखी की ज़रूरत नहीं है आपको किसी चीज़ की ज़रूरत ही नहीं है। टैलेंट तो हमेशा अपने आप ही निखर कर आएगा। उसको सप्रेस भी करेंगे तो भी निखर कर आएगा। तो ये जितने भी ये हैं भाई भतीजावाद जैसे आपने कहा ये कुछ कहा ये सब चीज़ें वॉश आउट हो जाएँगी और आइडिया अच्छा है लेकिन वही है कि इम्प्लीमेंट हो पाएगा नहीं हो पाएगा। सत्यम व धर्मचर कहने के लिए बहुत अच्छा है लेकिन कितने लोग सत्य बोलते हैं कितने धर्म का पालन करते हैं वो बात अलग है।
चलिए, लेकिन कदम बेहतर है जो आप तीनों पैनलिस्ट कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया आप तीनों का हमारे साथ इस बेहद अहम चर्चा में शामिल होने के लिए और ये समझाने के लिए असल में इस न्यायिक सेवा और उसकी एक परीक्षा को लेकर जो सरकार का सुझाव है ये कितना दमदार है, इसके विरोध में जो दलीलें हैं वो कितनी कमजोर या फिर मजबूत हैं और इसका इंपैक्ट क्या होगा जुडिशरी पर। और अब बात हमारे कार्यक्रम को यूट्यूब पर देखने के लिए आप लॉगिन कर सकते हैं YouTube dot com slash Rajya Sabha T V slash Desh Deshantar और जीमेल पर आप हमें राय, सुझाव, आलोचना कर सकते हैं D D dot Rajya Sabha T V at the rate Gmail dot com. और बात आप दर्शकों की राय सुझाव की। निकिता श्रीवास्तव हैं जिन्होंने हमारे कार्यक्रम जी सेवन पर हमने कार्यक्रम किया था संकट और भविष्य को लेकर। 11 जून को उन्होंने लिखा है कि बेहतरीन चर्चा, सभी पक्षों पर पर्याप्त चर्चा की गई। जी सात सम्मेलन विषय को बड़े ही स्पष्ट शब्दों में विश्लेषण इसका किया गया है। एक और दर्शक हैं प्रवीण कुमार जो हमें जीमेल पर लिखते हैं कि विकसित देशों के जी सात पर सम्मेलन पर कार्यक्रम बेहद अच्छा था। उदय भास्कर सर ने भारत का दृष्टिकोण और इसके प्रभाव की जानकारी को बेहतर तरीके से समझाया। आप दर्शकों का बहुत बहुत शुक्रिया। यूं ही अपनी राय, सुझाव और आलोचना हम तक भेजते रहिए ताकि हम अपने कार्यक्रम उन्हें शामिल करें और इसके स्तर को ऊपर ले जा सकें। और आप यूट्यूब के दर्शकों की ही एक राय और आपके भरोसे के चलते हम लगातार अपने कार्यक्रम को ऊपर ले जाने में कामयाब हुए हैं और इसीलिए Rajya Sabha TV को यूट्यूब पर सब्सक्राइब करने वाले लोगों की संख्या एक मिलियन को इस वक्त पार कर चुकी है। बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका। यूं ही लगातार आप अपना प्यार हमारे साथ बनाए रखें। फिलहाल आज इतना ही, नमस्कार।